आदाव आप सभी लोगों का स्ट्रेट लाइन में स्वागत है जमोकिश्मीर बैंक के चेर्मन परवेज एहमद को रिमू कर दिया गया है यानि उनको वो जमोकिश्मीर बैंक के चेर्मन भी थे उस हेड़कोर्टर में जाती हुई नजर आई अब वो वहां टीम्स क्या कर रही है क्या कुछ हो रहा है वो तो थोड़ी देर के बाद क्लियर होगा लेकिन अभी जो ही जमोकिश्मीर बैंक के चेर्मन को हटा दिया गया फॉरण फेस्बुक के ऊपर और ट्विटर के ऊपर ब भज़र जाएगा तो शायद भारतिंता पार्टी की जो केंदर की सरकार है उसके साथ भी जोड़ा जाएगा यहां स्ट्रेट लाइन के माद्यम से दो तीन चीज़ें साफ करना चाहेंगे एक तो यह जो जानकार सूतरू से हमें पता चला है वो यह है कि यह सारा मामला रिक खा गया यही मामला नहीं है मामला और भी मामले और भी बहुत कुछ है आप भली बाती जानते हैं कि जमोकुष्मीर बैंक में जो रिक्रूटमेंट्स होती है आम तो पर आपको सुनने को यह मिलता है कि यह रिक्रूटमेंट्स के लिए पैसा चलता है यानि आपको अगर ज चीजें इन्वेस्टिगेट होनी चाहिए थी, आज नहीं, सालों से इसकी जरूरत थी, लेकिन कभी इन्वेस्टिगेट नहीं हुआ, दूसरा, जम्मू कश्मीर बैंक ने कश्मीर घाटी के हो या जम्मू के हो, कुछ ऐसे बड़े ब्यो पारी हैं, कुछ ऐसे बड़े लाला लोग हैं जिनको लोन्स दिये हैं लोन्स सिर्फ और सिर्फ इसलिए उनको दिये गए हैं क्योंकि उनका कुछ राजनितिक पार्टियों के साथ करीबी संबंद हैं या वो कुछ राजनितिक पार्टियों के बड़े लोगों को जानते हैं और अक्सर ये भी होता रहा है कि जमो कश्मीर बैंक का जो चेर्मेन बनता पिसले कम से कम अगर मैं 996 से लेकर आज 2019 तक देखू जो भी जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन बना वो या तो पब्लिक डोमेन में हैं लेकिन इन बातूं में कितनी सचाई है उनका इन्वेस्टिगेट होना भी बहुत ज़्यदा जरूरी है अब दूसरी चीज मुस्लिम विक्टम हुट कार्ड कि परवेज इसने निकाल दिया गया क्योंकि भारतिनता पार्टी चाहती है कि जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन हिंदू हो क्योंकि कभी जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन कोई हिंदू रहा ही नहीं ये भी तत्यों के आधार पर नहीं है तत्य ये हैं कि गर्दारलाल डोगरा जमो कश्मीर لوگ ہیں اسکے سنگ جمہو کشمیر بینک کے چیئرمن رہ چکے ہیں عشوق کمار جمہو کشمیر بینک کے چیئرمن رہ چکے ہیں اور بھی کئی نام ہیں جو جمہو کشمیر بینک کے چیئرمن رہ چکے ہیں ہاں ایک سچائی ضرور یہ ہے کہ نائنٹین نائنٹی سکس کے بعد جتنی بھی سرکارے بنی ان سرکاروں نے اپنے خاص لوگوں کو اپنے غریبی لوگوں کو اپنے دوستوں کو بینک کے چیئرمن بنایا इसमें भी कोई शक नहीं कि जोन दोस्तों को चेर्मेन बनाया वो चाबिल थे एमवाई खान जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन रहे कोई किसी से ये बात धकी छुपी नहीं कि एमवाई खान डॉक्टर फारुग अब्दुल्ला के करीबी रहे नैशनल कॉनफरेंस के करीबी थे और एमवाई खान डॉक्टर फारुग अब्दुल्ला के टेनियूर में तो जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन रहे ही रहे उसके बाद भी थोड़ी देर के लिए चेर्मेन रहे प्यूपल जमो कश्मीर में आई तो डॉक्टर हसीब द्राबू को मुझफर हुसेन बेग ने इंटर्डूस किया मुझफर हुसेन बेग ने उनको जब इंटर्डूस किया वो बैंक के चेर्मेन बने आज जैसे आप एकदम से हंगामा हो रहा है कि जी अचानक क्यों बदल दिया गया अचानक ही जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन बदले गए हैं इतिहास को जड़ा पलट कर देखें तो आपको मालूम ये पड़ेगा जब भी सरकारें बदली रातो रात चेर्मेन भी जमो कश्मीर बैंक का बदल दिया गया और आपको ये भी याद होगा डॉक्टर हसीब द्राबू जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन बने मुजफर हुसेइन बेग फैनांस मिस्टर हुआ करते थे द्राबू साब एकनॉमिक एडवाइजर भी थे और जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन भी थे वो भी समय था उसके बाद डॉक्टर हसीब द्राबू चेर्मेन रहे 2009 में नाशनल कॉन्फरंस कॉंगर्स की सरकार बनी दो नाम निकल कर सामने आए एक नाम मुश्टाक एहमद का था और दूसरा नाम था प्रोफेसर सैफदीन सोस के बेटे का ये दोनों नाम थे जिन नामों के पर चर्चा चल लएई थी कि इन दोनों में से एक जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन बने गा अब सवाल यहां पर ये क्यों प्रोफेसर सैफदीन सोस क्योंकि वो कांगरस के थे मुश्टाक एहमद नेशनल कानफरेंस के करीबी माने जाते थे क्या ऐसा नहीं होना चाहिए था कि काबलियत की बन्याद पर किसी तीसरे आदमी को जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन बनाया जाना चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं हुआ उस समय मुश्टाक एहमद को चेर्मेन बनाया गया और मुश्टाक एहमद को अब्दुर्रहीम राथर का मुहमद शफी ओडी का करीबी माना जाता था उसके बाद 2009 और 2014 के बाद जब सरकार बदली मुश्टाक एहमद रिटायर हुए उनकी रिटायरमेंट के बद परवेज एहमद को जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन बनाया गया हाला कि तास्र ये दिया गया कि उनको काबलियत की बन्याद पर चेर्मेन बनाया गया लेकिन बहुत सारे लोन केसिस के मामले में जो फैसले परवेज एहमद ने लिए रिक्रूटमेंट के मामलों में जो फैसले परवेज एहमद ने लिए या जिस तरीके से जमो कश्मीर बैंक में रिक्रूटमेंट हुई वो इस और इशारा कर रही थी कि जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन किसी ने किसी पार्टी की बात सुन रहे हैं और उसके बाद आपने वो चीजें भी आपके जहन में होगी कि कुछ अख़बारों में खबरे भी आई कि भारते जन्ता पार्टी के भी एक वरिष्ट नेता ने अपनी कौश्विंसी के कुछ नौजवान लड़कों को जमो कश्मीर बैंक में एपॉइंट करवाया अगर ये सच है तो ये भी जमो कश्मीर के जितने भी नौजवान हैं के भी जमो के भी कश्मीर के भी मेरिट की बुनियाद पर जो रात दिन मैद करते हैं और उसके बाद उनकी उमीद और तवक्का यह होती है कि वो बैंक में उनको नौकरी मिले उन्हें नौक्रियां नहीं मिली और अगर दो लोग भी इस तरीके से जमोकिश्मीर बैंक में लगे हैं तो गलत है उन दो लोगों के खिलाब भी कारवाई होनी चाहिए क्योंकि कोई भी बैक डॉर एंडरी बैंक के अंदर हो ये किसी दूसरी इंस्टूशन में हो साफ मतलब है वो मेरिट को काट कर होती है और आज पर मूग किया गया लेकिन अब फॉरन विक्टम हुट कार्ड शुरू हो जाएगा फॉरन परवेज अहमद अब बहुत बड़ा हीरो बनाने की उनको कोशिश की जाएगी यहां मैं आपको ये भी बताओ आओ आर के छिबर जिनको जमोकिश्मीर बैंक का इंटरिम चेर्मन बना सकती है या सरकार अगर फैसला दूसरा करती है और सरकार एक बाज़वता नए एक चेर्मन को ढूंड़ती है वो भी एक पॉस्पिलिटी ते इससे इंकार नहीं किया जा सकता लेकिं अभी क्या होगा और अभी क्या हो रहा है अगर स्टेट विजिलेंस और्गनेशन रेट क कोट की भी छुटी है तो इन तमाम चीजों को दिहान में रखते हुए अगर आज की दिन सरकार ने फैसला लिया है तो इसका मतलब मामला गंभीर है और एक और चीज़ अब इन तमाम चीजों को भी बल मिलेगा इन बातों को भी बल मिलेगा कि जब मुकश्मीर बैंक के अंदर जो recruitment हो रहा था उस recruitment में बड़े पैमाने पर धांदलियां हो रही थी अगर ये rumors है इन rumors को भी बल मिलेगा और जो लोग ये सब इल्जामात लगा रहे थे वो अब सामने आएंगे और एक और चीज़ जिसकी और जमो कश्मीर बैंक के चेर्मेन को हटाने के बाद अब सरकार को दिहान देना होगा वह जमो कश्मीर बैंक को Right to Information Act के दाइरे में लाना Right to Information Act के अंदर जमो कश्मीर बैंक क्यों नहीं आता अगर आप सरकारी बैंक हैं और तमाम सरकारी मुलाजिमों के Bank Accounts बैंक खाते आपके बैंक में हैं तो आपकी आपसे सवाल जवाब करने का अधिकार आम नागरिकों को क्यों नहीं Bank क्यों डराता और धमकाता है चाहे वो RTI Activist हो पत्रकार हो जिसने भी जमो कश्मीर बैंक के अंदर जो कमयाँ, कमजोर्याँ खामयाँ उनको पॉंट आउट किया उसके खिलाफ फॉरन अप करोलों का दावा पेश करते हैं और तीन तीन चार चार वकीलों को उसी काम पर लगा देते हैं ये काम है बैंक का आखर कर अभ्डर किस ची से रहे हैं और आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि आपके बैंक के अंदर ये बहुत सारे लोग ऐसे मौजूद हैं जो इन तमाम चीदों से परिशान है जो बैंक के अंदर जो डिफॉल्ट हो रहा है उससे परिशान है जो बैंक के अंदर चोरी हो रही है उससे परिशान है आपने डेट्रो करोड का लोन एक बिजिसमेन को दिया वो इस लोन को वापस नहीं कर सका अब उस बिजिसमेन को ये लग रहा था कि शायद नेशनल कौनफरेंस की सरकार जमो किश्मीर में बनने वाली है जो ही सरकार बने करेंगी चूंकि फारान्स मेंस्टर नेशनल कांफरेंस से होगा तो हम फॉरण जमो किश्मीर बैंक की च्रियर्मन को कहेंगे कि इनको 200 करोड लोन दीजिए 150 करोड एड़ेस्ट हो जाएगा 50 करोड ओल लोन मिलेगा ये थोड़ी देर के लिए अपना कारोबार करेंगे और उसको उसकी दिक्कत ने दुगनी तिगनी और चौगनी कर देते हैं वहां पर ये कैसे जस्टिफाइड है कि आप बिग बिजनस हाब से उसको जिनका जिनके रिष्टे नाते सियासी लोगों के साथ हैं उनको असानी से लोन दे देते हैं उनके डिफॉल्टर होने के रहा है लोन दिया था लोन डिफॉल्ट में चला गया किसी एक कंपनी को लोन दिया वो डिफॉल्ट में चला गया एक बृवरी को लोन दिया गया वो डिफॉल्ट में चला गया ये तमाम मामले भी जमो कश्मीर बैंक में हो रहे हैं हाला कि बैंकिंग मामले हैं ये मामले इसलिए हटाया गया क्योंकि वो मुसल्मान है और बीजेपी एक हिंदू चेर्मेन को जमो कश्मीर बैंक पर थोपना चाहती है, सवाल होना ही नहीं चाहिए, बैंक का चेर्मेन अपनी competence, capability और intellect की बुनियाद पर होना चाहिए, जमो कश्मीर बैंक का चेर्मेन वो शक्स होना बढ़ाए, बैंक के बिजनस को चार गुना कर दे, वो आदमी किसी भी धर्म से तालुक रखता हो, किसी भी समुदाय से तालुक रखता हो, वो पंजाब का हो, वो केरला का हो, वो चाइना का हो, कहीं किसी भी जगा का हो, अगर सरकार को लगता है कि ये आदमी बैंक को चला उन इशूस को एडरेस करके, इस बैंक को रिफॉर्म कर सकता है, और बैंक के प्रॉफिट को तीन गुना चार गुना नहीं, बलकि दस गुना बीस गुना बढ़ा सकता है, तो ये कोई जापते होने चाहिए, ये कोई क्राइटिरिया होना चाहिए, जिसकी बुनियाद पर बै पिस साल का आंकलन करे, 96 से, 22 साल का आंकलन करे, तो बैंक का चेर्मेन अक्सर वो शक्स, जम्मो कुश्मीर बैंक में बना, जिसका तालुक किसी एक राजनीतिक दल के साथ हो, चाहे National Conference के साथ, चाहे People's Democratic Party के साथ, तो जब इस तरह से बैंक में रिक्रूटमेंटस होगी, जब इस तरीके से bank की chairman आएंगे तो उसके बाद सभाविक है कि कोई भी आदमी सवाल पूछेगा कि आप competence की बात क्यूं करते हैं, आप capability की बात क्यूं करते हैं, आप intellect की बात क्यूं करते हैं, आप business की बात क्यूं करते हैं, ये तमाम सवाल खड़े होंगे. तो आज जो जमो किश्मीर bank के chairman परवेज एहमत को हटाया गया है, ये बहुत बड़ा development है, इंटरिम जो इसके chairman आये है, Mr. R.K. छिबबर आये हैं, इससे पहले ग्रामीन bank में थे, वहाँ से वापस लाए गए, इस वकद जो थे लगभग वो bank के chairman के बाद सबसे senior आदमी वही ह जमो किश्मीर bank में और बिल्कुल इस protocol को follow किया गया है, और R.K. छिबबर तीन महीने के लिए तो आए हैं, लेकिन अगर सरकार चाहे तो इनको तीन साल के लिए जमो किश्मीर bank का chairman न्यूक्त कर सकती है, या हो सकता है किसी दूसरे वेक्ति को लाना हो, वो भी possibility है, तो इसम Muslim victim hood का इसमें किसी किसम का कोई गाना या कोई रागलापने की जरूरत नहीं है, नमबर दो, bank के अंदर, governor के कहने के बावजूद, बार बार governor के समझाने के बावजूद, कि आप bank को RTA की जुम्रे में लाइए, और foreign RTA की applications accept करना शुरू कीजिए, लोगों को right to information के जरिये, bank ने उस पर कोई काम नहीं किया, recruitment का process आया, तो bank ने जम्मू और कश्मीर के बीच में खाई खड़ी कर दी, bank ने cut-off जो था recruitment में, जम्मू का cut-off 65 पहुचा दिया, कश्मीर का cut-off 46 किया, बाद में जब pressure पड़ा, तो 40 पे cut-off दोनु जगा का लिया आए, तो ये तमाम चीज recruitment के process में पैसा involved है, और पांच में और सबसे important बात ये है, कि bank की credibility को नुकसान नहीं पहुचना चाहिए, bank की credibility खराब नहीं होना चाहिए, और bank चूंकि जम्मू कश्मीर के मुलाजमीन का bank है, तो RTA के परियों में आने में, या RTA को accept करने में इस bank को दिक्कत क्या है, जब आ आप इन तमाम मामूलों में दिक्कत करते हैं, जब आप इन तमाम मामूलों में hesitation शो करते हैं, जब आप बड़े लोगों के लोनों को adjust करते हैं, और उन्हें चोरी करने में मदद करते हैं, तो जाहिर सी बात है, फिर इस तरह के action मिंटू में भी हो सकते हैं, सेकेंडू में और एक और चीज़ यहाँ बताओं, चुकि इस समय केंदर में भारतिंदा पार्टी की सरकार है और जमुकश्मीर में राजजपाल शासन लागू है, तो फॉरन कह दिया जाएगा कि यह जी केंदर का फैसला है, जो पार्टियां यह कहें वो अपने गिरेबान में जहांक कर द ली, नेशनल कॉंफरेंस कॉंगर्स की सरकार बनी, आपने रात और रात बेंक का चेर्मेंट, अंसेरमोनिसली आपने डॉक्टर हसीब द्रावू को बेंक के चेर्मेंट की पोस्स से बाहर निकाल दिया, आप करें, तो सही है, कोई और करें, तो मुसलिम विक्टम होड है, तो मुझे उम्मीद है कि इस स्टेट लाइन के स्पेशल लाइव से आपको ये तमाम चीज़ें क्लियर हुई होगी, स्टेट विजलेंज और रेट्स जरूर की है, तफसीलात क्या है, डीटेल्स क्या है, वो भी तक सामने नहीं आई है, डीटेल्स जब सामने आएंगी, हम हम तक पहुंचेंगी और हम जब कन्विंस्ट होंगे कि ये डीटेल्स बिल्कुल सही है, ये वाटसब फैक्टरी से या फेस्बुक फैक्टरी से निकली हुई डीटेल्स नहीं है, हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगी, अभी के लिए सिर्फ इतना ही, कि जमुकश्मीर बै कोई राजनीतिक connection नहीं है उनका, कोई बड़ी political party उनके पीछे नहीं है, वो ऐसा भी नहीं है, आरके छिपर के साथ की बीजेपी ने उनको recommend करा, तो तो जाके वो chairman बने नहीं, अपनी काबलियत और अपनी honesty और dedication के कारण आरके छिपर इस समय interim vice chairman बने है, और ये भी possibility है कि उन्हीं को तीन साल के लिए जमो कश्मीर बैंक का chairman बनाया जा सकता है, तो governor ने finally एक लंबे समय के बाद एक फैसला लिया, और फैसला इसलिए भी लिया क्योंकि उनको भी अब लगने लगा था कि जमो कश्मीर बैंक की credibility, जमो कश्मीर बैंक की position है, उस position को किसी ने किसी तर पर रोक लगाई जाए, और recruitment के मामलू में, जो regional bias, recruitment के मामलू में, जो religious bias का इल्जाम था, कम से कम उस इल्जाम को verify किया जाए कि वाकई क्या ऐसा हुआ है, या नहीं हुआ है, तो दीजे सही जुने धाश्मी को इस खास facebook